Shoreshot Formula के YouTube चैनल में आपका स्वागत है हमारे चैनल को सब्सक्राइब का बटन दबा के सब्सक्राइब करें और घंटी को दबा के सेव करें रेगुलर अबडेट्स पाने के लिए नमस्कार दोस्तों Shoreshot Formula.com में आपका स्वागत है और आप हमारा YouTube चैनल देख रहे है 19th December 2019 का दिन है सुबह के 10 बच कर 38 मिनट हो रहे है और जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा Crude NIMEX A Quick Update इस वीडियो में मैं Crude NIMEX के उपर आपको एक क्विक अपडेट दूँगा लास्ट वीडियो जो मैंने कल बनाया था Crude के उपर सरी डे बिफोर येस्टेड़े 17 तारीक को जो मैंने वीडियो बनाया था Crude के उपर उसमें मैंने आपको कुछ Resistance Levels बताये थे और अभी Crude में हमें उन्हीं Levels से Reversal देखने के लिए मिल रहा है एक First Reversal हमें 43-37 के Level से देखने के लिए मिला जो उसको 42-85 के Level तक लेकर गया दूसरी बार कल Crude ने जो High बनाया वो 43-74 का बनाया जो Contract कल Expire हो गया 18th December की Expire ही थी और जो अभी Contract चल रहा है वो January का Contract है और वो Same Rate पे Roll Over हुआ मतलब कोई भी Difference नहीं था Roll Over Cost कोई भी Pay नहीं करनी पड़ी ना Buyers को ना Sellers को और ऐसा बहुत कम देखने के लिए मिलता है कि जब Flat Roll Over हमें देखने के लिए मिलें अब जो Main Clue छुपा हुआ है वो Crude NIMEX में छुपा हुआ है दो मैंने एक Hint देने की कोशिश करी थी जो Last मैंने वीडियो बनाया था आज हम उसी वीडियो से आगे आपके साथ Crude NIMEX को डिसकस करते हैं दोस्तों इसमें मैं MCX के Levels की बात नहीं करूँगा मेरा जो Main Focus है वो Crude NIMEX के Level पे होगा और जैसा कि इस वीडियो की Heading है अब Quick Update तो मैं कोशिश करूँगा मैं जल्दी से जल्दी और कम से कम टाइम में To the Point Levels की बात करूँ और इस वीडियो को Wrap Up करने की कोशिश करूँ दोस्तों Crude में हमें कल 61.11 का High बनता हुआ दिखा और जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में भी NIMEX के बारे में कहा था कि 61 से लेकर 62.80 के जो Levels हैं वो बहुत Important Resistance है और अगर कोई Meaningful Decline आनी है तो इन Levels पे Resistance लेना एक बार के लिए बहुत जरूरी होगा उसके पीछे कुछ बहुत महत्वपूर्ड रीजन है वो जो Draw था Inventory का वो Less Than Expected था Minus 1.1 Million Barrels का था और Market Minus 1.5 Million Barrels Expect कर रही थी तो जो Inventory Draw था वो Negative था उसके बावजूद भी हमें एक Sudden Uptick देखने के लिए मिला Crude के Prices में जो की Sustain नहीं हुआ कल जो Closing है वो 43, 44 के आसपास MCX में देखने के लिए मिली Even अगर मैं NYMEX की बाद भी करूँ तो 60.85 के आसपास की Closing देखने के लिए मिली और अभी जो Crude है वो उससे नीचे ही चल रहा है तो चलिए मैं आपको Chart पे लेके चलना हूँ NYMEX के और ये दिखाने की कोशिश करता हूँ कि वो कौन से Important Levels है जो आने वाले Time में Crude के लिए Important होंगे NYMEX पे, International Exchanges पे और उनका क्या Effect आपको MCX में आता हुआ दिखेगा जहिर सी बात है कि जब भी हम Prices को Convert करेंगे MCX में तो हमें USD, INR का Factor जरूर Consider करना पड़ेगा दोस्तों Side by Side मैंने Short to Medium Term चार्ट लगाया हुआ है एक 8R का चार्ट है एक Daily का चार्ट है और आप एक चीज गौर करेंगे कि दोनों ही चार्ट में हमें एक बहुत अच्छी Rally देखने के लिए मिली चाहे मैं Daily चार्ट की बात करूँ यह जो चार्ट है वो 8R का है चाहे मैं Daily चार्ट की बात करूँ दोनों में ही एक बहुत अच्छी Rally हमें देखने के लिए मिली और उस Rally का Starting Point लगभग 53 53 Dollars के आसपास था अगर आप देखेंगे तो यह जो Divergence था वो हमें 53 Dollars से आता हुआ दिखा उसके बाद एक Significant चीज अभी क्या हो रही है कि Crude Continuous Overbought में Trade कर रहा है यहाँ पर Overbought में आके एक हमें Divergence देखने के लिए मिला फिर दोबारा अभी Crude जो है Overbought में आ गया यहाँ पर आप देखेंगे कि Continuous 9 तारीक के बाद से Crude Overbought में Trade कर रहा है अच्छा एक बहुत important चीज जो Notes आप लोग बना लें अगर चाहें तो कि कोई भी Commodity हो या Stock हो या कोई भी Instrument हो वो कभी भी ये जरूरी नहीं है कि अगर वो Overbought में चला जाता है या Oversold अगर General Way में आप समझेंगे तो अगर RSI 30 के नीचे की हम Oversold मानते हैं और 70 के उपर के RSI को हम Overbought मानते हैं तो जरूरी नहीं है कि अगर वो Overbought में चला गया तो वो Overbought में नहीं रह सकता या अगर वो किसी Resistance के पास है तो उसको Break नहीं कर सकता उसी तरह से अगर वो Oversold में चला गया तो वो Continuous Oversold में रह सकता है और कई हफतों महीनों तक वो कॉंटी इस तरह के मैं कुछ Stocks आपके साथ Share करूँगा जिसमें कोई Particular जैसे ICICI Bank जैसा Stock है या Bajaj FinServ जैसा Stock है वो महीनों नहीं सालों से Overbought Territory में है या कई ऐसे Stocks है Yes Bank जैसे जो महीनों से Oversold Territory में है और वो वहीं पे बने हुए हैं तो ये चीज हमेशा याद रखिए कि आप एक छोटा सा Time Frame लगा के वहाँ पर अगर आपने Oversold या Overbought देख लिया और Immediate आप Reversal से पहले Position ले रहे हैं तो ये जरूरी नहीं है कि तुरंट आपको गिरावट या वहाँ से एक बढ़त मिले हो सकता है कि आपको और उसमें पेन देखने के लिए मिले तो चलिए हम वापस आते हैं तो Crude में जैसा कि आप देखें एक अच्छी पूरी रैली हमें देखने के लिए मिली Starting from sub 53 levels Till 61 levels ये एक पूरी रैली हमें Crude के अंदर देखने के लिए मिली और जो अभी prices चल रहे हैं दोस्तों वो आप देखेंगे 60.78 डॉलर के prices है 60 डॉलर 78 सेंट के prices नाइमेक्स पे Crude इस समय अच्छा ये जो मैं बात कर रहा हूँ ये Brent की बात नहीं कर रहा हूँ ये WTI Crude की बात कर रहा हूँ आप यहाँ पर भी देख सकते हैं ये WTI Crude है Indian market में भी जो Crude की form trade होती है वो WTI Crude की ही form trade होती है तो अभी के लिए जो important resistance है मेरी नजर में वो first level of resistance 61 का आता है इसमें plus minus आप 0.50 cents पकड़ सकते हैं plus minus 0.50 cents आप पकड़ सकते हैं और जो important support अभी मुझे दिखाई देता है वो support एक आता है 58 point 58.70 के आसपास 58.70 जो है वो एक important resistance के रूप में मैं देखता हूँ 58.70 is sorry 58.70 को मैं एक immediate support के रूप में देखता हूँ क्योंकि जब market उपर जा रही थी तो यही वो level था जिसने एक resistance provide किया था कोई भी अगर pullback आएगा तो 58.70 should be the level of support और अगर मैं उससे भी एक छोटे support की बात करूँ उससे भी उपर मैं जाऊँ तो एक छोटा सा support हमें 60 के आसपास 60.10 के आसपास भी देखने के लिए मिलेगा तो immediately आप याद रखिए एक support जो है वो लगबग सवा 2 डॉलर दूर है और एक support जो है वो लगबग 0.7 cents दूर है यहां से दोनों ही के case में अगर MCX में जैसा कि मैंने आपको 17 तारीक के वीडियो में बोला था कि जो first important support होना चाहिए market के लिए वो 4270 के आसपास होना चाहिए और उसके नीचे अगर market जाती है तो 4160 से 4190 एक important support होगा उसके नीचे 4060 से 4090 यह सारे वो levels हैं दोस्तों जो market के लिए resistance का काम करते आये हैं जो छट का काम करते आये हैं जहां से markets को उपर जाते समय हमें हमें एक pullback देखने के लिए मिला था वहीं पे जब market उपर से नीचे आएगी तो हमें support देखने के लिए मिलेगा लेकिन मैंने जो 17 तारिक की वीडियो में कहा था तो वो वीडियो अगर इस वीडियो को आप completely समझना चाहते हैं या बार बार जो मैं reference points यूज कर रहा हूं उनको भी समझना चाहते हैं तो आप मेरी website पे मेरे YouTube चैनल पे जाके मेरा वो पिछला वाला वीडियो देख सकते हैं और एक सबसे आसान चीज है जिससे आपको मेरे सारे references सारे वीडियो एक ही जगह पे देखने के लिए मिल जाएंगे वो है मेरी website www.shoreshotformula.com लिंक आपको यहां bottom में दिखरा होगा जाहिए उस पे क्लिक करिए description में भी मेरी website का link है आप जाहिए क्लिक करिए one by one सारे वीडियो देखना शुरू करिए और तब अगर आप regularly पे काम करना और आसान हो जाएगा तो अगर आप उन में से हैं जो केवल blindly किसी को follow करके profit या loss नहीं करना चाहते बलकि वो यह चाहते हैं कि मैं market को सीखूं समझूं अपने नुकसान से भी सीखूं और profit से भी सीखूं ताकि मैं profit को repeat कर सकूं और losses को या गलतियों को मैं avoid कर सक हूँ तो मेरे वीडियो आपके लिए एक perfect platform है आप अगर मुझे एक personal trainer के रूप में चाहते हैं आप चाहते हैं मुझसे personal guidance mentorship या मुझसे personally कुछ सीखना चाहते हैं तो आप मुझे join कर सकते हैं एक package में आपको सारी services मिलेंगी वहाँ पर आपको software भी मिलेगा personal training भी मिलेगी mentorship भी मिलेगा personal support भी मिलेगा और positional call भी आपको आपके WhatsApp या Telegram पे lifetime मिलते रहेंगी तो आप जाके मुझे वहाँ पर देख सकते हैं watch कर सकते हैं मेरे charges आपको मिल जाएंगे और अगर आपको मेरा content पसंद आता है आपने regular कुछ time तक मुझे watch किया है और मेरे videos से या मेरे level से या नहीं चाहूंगा कि कोई भी अपने जेब से पैसा लगा कर मुझे join करे वो मेरे videos को observe करे मेरे calls को observe करे मेरे levels को observe करे और कुछ चीजे में बहुत openly post करता हूं Twitter पे Facebook पे या मैं YouTube community में या videos में उन videos के observation से भी आप अच्छा खासा पैसा market से बना सकते हैं at least जो मेरी fees है उससे कह नहीं जादा आप बना सकते हैं फिर आप जुडिये हमारे mission 1 to 12.5 lakh का हिसा बनिये जिसमें अगर आप trade करेंगे हमारे strategy के हिसाब से planning के हिसाब से तो आपका 1 lakh rupees strategically trade करके 36 months के अंदर 12.5 lakh में convert हो जाएगा उसमें कैसे trade करना है कितना trade करना है कौन से lots है कब trade करना है उसकी planning क्य strategy हम कैसे बनाएंगे उसमें क्या चीज़ें आपको करनी है कौन सी चीजों से आपको दूर रहना है कहां पर आपको confusion होगा और कहां आपको clarity चाहिए होगी यह सारी information आपको नीचे जो numbers दिये हुए हैं इन में आप call करके या WhatsApp करके information ले सकते हैं तो दोस्तों हम वापस आते ह का जो high बना है 61.11 का वो high market के लिए important है broad range की मैं फिर बात करूँ तो 61 से 62.80 एक important resistance zone है जैसे मैंने आपको Indian market में बताया था कि 43.60 से 44.70 जो कि 50 points extend हो सकती है अगर market momentum में होगी यह एक important zone होगा और market अगर इसी momentum में वहाँ चली जाती है तो फिर वो गिरावट जो होगी वो कम से कम 2500 points की trend reversal भी वहाँ से हो सकता है लेकिन अगर market यहीं से 200 points correct हो जाती है 43, 40, 50, 6, 70 जो भी high card market ने बनाया है अगर वहीं पे consolidate करके और यहां से 200, 200 points correct हो जाती है और फिर वो एक नया base create हो जाएगा मैं आपसे इस बारे में बात कई बार क्या होता है कि मैं 8 दिन 10 दिन पहले वो levels बताता हूं market जाती है correct होती है अच्छा खासा नीचे sustain करती है और वापस जाती है लोग क्या करते हैं first time में उस level को attempt नहीं करते या उस reversal को attempt नहीं करते और second time में जब वो उसको attempt करने जाते हैं क्योंकि floor जो है न वो उपर ह देता हो माली जे यह ball है यह एक ball उपर की तरफ जा रही है अगर यह momentum में यहां तक चली गई तो इसकी गिरावट यहां तक आएगी लेकिन दूसरा case है कि अगर यह ball यहां तक गई फिर यह यहां आई अब यहां पर इसने एक base create कर लिया पहले जो भी movement चल रही थी वो यहा तक निकल जाती तो जो गिरावट होती वो fast होती और इस resistance के रुखने की संभावनाएं जादा हो जाती अब चुकि market ने एक base create कर लिया और फिर जब यह उपर गई तो हो सकता है कि जो reversal है वो यहां तक ना आए या यह जो resistance point है जिसको हम expect कर रहे थे direct में जाने का वो उसको hold न करे और next resistance पे चला जाए तो इस चीज को हमेशा याद रखिए अगर continuity में market उस resistance को ले लेता है तो उसकी गिरावट के संभावनाएं काफी बढ़ जाती है लेकिन अगर उस resistance को लेने से पहले वो एक या दो correction दे देता है तो फिर बहुत possible है कि वो उस resistance को cross करके next resistance की तरफ चला जाए ये भी एक topic है जो मैं लिख रहा हूँ हम इसमें बात करेंगे कि क्यों एक ही resistance बार-बार काम नहीं करता एक ही support बार-बार काम नहीं करता तो दोस्तों ये एक quick update था मेरी तरफ से 9MAX के लिए इससे आप लोगों को कुछ न कुछ MCX का भी idea जरूर मिला होगा डीटेल में MCX में मेरे levels क्या है, call क्या है, मेरा view क्या है उसको समझने के लिए आप जाए मेरी website पे 17 December 2019 का वीडियो देखिए और देखिए कैसे अभी तक market हमारे resistance को नहीं तोड़ पाई और अगर आपने time पे वो वीडियो देखा होता तो शायद 50-60 point आप market से अब तक निकाल चुके होते, तो दोस्तों ये मेरा view point है, इसको देखिए अगर ये आपको पसंद आता है, वीडियो अच्छा लगता है तो इसको like करिए, like करने के साथ-साथ इसे जादा से जादा logo तक पहुंचाईए, जिन traders के साथ आप जुड़े हुआ है, जो blind trade करते हैं, या broker की advice पर trade करते हैं, या जब कोई चीज नीचे जाती है, तो खरीदते हैं, उपर जाती है, तो बेशते हैं, बिना किसी logic के, तो उनको ये videos आप forward किया करिए, उससे बहुत कुछ उन्हें market को सम समझने में, काम करने में, research करने में, analysis करने में, psychology को समझने में, मदद मिलेगी, जो main मेरा उद्देश है, या main मेरा जो लक्ष है, इन videos को बनाने का, इन content को बनाने का, वो ये है कि लोग market की psychology को समझें, अब आप सोचेंगे कि market कोई इनसान थोड़ी नहीं कि उसकी psychology होगी, market को एक cunning इनसान की तरह ही आप समझके चलिए, market को समझें कि वो एक साहुकार की तरह है, जो किसी भी तरह से आपका पैसा लेना चाहती है, और आपको फिर उस तरह से सोचना है कि आप ऐसा क्या करें, कि आपका पैसा उस साहुकार के पास ना जाए, और आप अपने पैसे प जमापूंजी है वो उस साहुकार के हवाले ना कर दें उस साइकॉलोजी को समझने में मेरे वीडियो आपकी बहुत मदद करेंगे तो दोस्तों इनी शब्दों के साथ इस वीडियो का समापन करता हूँ अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चै जय आपकी बहुत में वीडियो आपकी जए चैंन।